दूस्तों राकी सावन्थ और मिका सिंग का एक वीडियो इन तोनों सोशल मीडिया पर खूब वारल हो रहा है जिसमें इन दोनों की लगभग 15 साल के बाद मुंबई में एक काफी शाप के बाहर मुलाकात होती दिख रही है किस विवाद के इतने सालों बाद जब दोनों मिले तो इस दोरान दोनों एक दूसरे की काफी तारीफ करते हुए नजर आए मिका सिंग نے जहां बिक बॉस में शामिल होने के लिए राकी सावन्थ की तारी की तो वहीं राकी सावन्थ ने भी मिका सिंग को सामाजिक कारेों को लेकर उनकी जम कर प्रिशन सेकी दोस्ते मुलकात इसलिए भी खास थी क्योंकि किस विवात के बाद ये पहला मौका था जब इस तरह से पब्लिक प्लेस पर राकी सावंत और मिका सिंग आमने सामने टकरा गए हूँ दरसल राकी सावंत कॉफी शाप पर जब फोटोग्राफर से बात कर रही थी तब ही मिका सिंग ने वहाँ पहुँचकर राकी सावंत को हग कर लिया राकी सावंत ने मिका सिंग के मूँ से ऐसा सुनकर उनके पैर चुने लगी लेकिन दोस्तो उस वक्त हद होगी जब राकी सावंत ने अपनी तारीफ सुनकर वो मिका सिंग के पैरों में गिर पड़ी इसके बाद राकी सावंत ने बताया कि कोरोना महमारी के दुरान किस तरीके से मिका सिंग ने रहत पहुंचाने का काम किया है जब भी कोई महमारी अबार जैसे इस्तितियाती है तो मिका सिंग बड़े दिल के साथ आ गयाते हैं दोस्तों गौरतलवे की साल 2006 में मिका सिंग ने अपनी जन्दिन की पार्टी में राकी सावंत को बिना उनकी सहमती के किस कर लिया था जिसके बाद अच्छा खासा बबाल हुआ था लेकिन अब जिस तरीके जाकी सावंत की जिन्दगी अब धीरे धीरे बिग बाउस में आने के बाद पड़री पर लोटती दिखाई दे रही है उनके साथ जुड़े तमाम विवाद भी धीरे धीरे पीछे छूटते जा रहे हैं बलाल मिका सिंग और राकी सावंत की इस मुलाकात के लिए आप क्या कहना चाहेंगे तीचे कर कॉमेंट सेक्शन में अपनी बात जरूर लिखें धन्यवाद